यहाँ पे आपको यहाँ से यहाँ आधा इंची ऊँचा करना है, तब क्या होगा कि चारों बगल से पानी जो है। नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र आज फिर से न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बाथरूम फ्लोरिंग टाइल्स कैसे लगाओगे, लगाने का प्रोसेस क्या होता है, किस ढंग से करना चाहिए, क्या दिमाग लगाना चाहिए, क्या टेक्निक लगाना चाहिए, जिससे कि दोस्तों आपका जो काम है बिल्कुल फिनिशिंग हो। अक्सर आप देखते होंगे कि बाथरूम में ज्यादातर प्रॉब्लम होता है पानी के ढलान का। आपका ढाल सही से नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से आपको ज्यादा नुकसान होता है और ज्यादा मेहनत भी लगता है। तो क्या प्रोसेस होता है, किस ढंग से करना चाहिए जिससे कि दोस्तों आपके बाथरूम में एक बूंद पानी कहीं पर ना अटके। बिल्कुल सही ढंग से आपको ढाल देने का प्रोसेस बताऊँगा, तो कैसे लगाना है, किस ढंग से करना है, जिससे कि दोस्तों आपका पानी का लीकेज ना हो, वो सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और ए टू जेड जानकारी देंगे, क्योंकि ऐसी जानकारी मेरे भाई यूट्यूब पे आपको नहीं मिलेगा, जो कि जितेंद्र भाई आपको देगा। वीडियो को ध्यान से देखना और समझना, तभी आपको समझ में आएगा कि कैसे काम करना चाहिए, क्या प्रोसेस होना चाहिए। अगर आप घर में टाइल्स लगा रहे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना, मैं कहता हूं ना कंप्लीट देखना, आपको ए टू जेड जानकारी देंगे, सही प्रोसेस से कैसे काम होता है वो नॉलेज देंगे, कैसे करना चाहिए वो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं, कैसे आप करोगे जिससे आपके टाइल्स में फिनिशिंग होगा वो तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। तो ले चलता हूं वीडियो की ओर। उससे पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करेगा जितेंद्र भाई, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पे क्लिक कर लेना और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करना, क्योंकि जानते हैं ना ऐसी कंटेंट ये जितेंद्र भाई आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करके बनाते हैं मेरे भाई, ताकि आप लोगों को भी अधिक से अधिक नॉलेज मिल सके। तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, वीडियो को तो जैसा कि आप देख पा रहे हो दोस्तों, ये बाथरूम है और इसी में जो है कि फ्लोरिंग टाइल्स लगाना और इसमें क्या प्रोसेस रहेगा वो सारा कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे जो है ना फ्रेश कर लेना, ठीक है, फ्रेश से साफ कर लेना। उसके बाद आपको घोला मार देना, ठीक है, पूरे में घोला मारना है। उसके बाद घोला मारने के बाद उसके बाद मसाला आपको डालना है। ये चीज पहले ध्यान में रखना। आपको क्या करना है, पहले घोला मारना, नहीं तो फिर आपका ज्वाइंट नहीं लेगा टाइल्स, आपको छत से ज्वाइंट नहीं लेगा। ये चीज ध्यान में रखना, पहले घोला मारना, उसके बाद आपको इसमें मसाला देना और आगे का क्या प्रोसेस रहेगा सारा कुछ मैं आपको बताऊँगा। आप देखिए मेरे भाई, यहाँ से काम शुरू करना। आप यहाँ पे आपको पहले सीट पे लगाना, सीट पे आपको पहले मसाला चौरस कर लेना, उसके बाद नीचे के पार्ट लगाना। और यहाँ से आप वीडियो को ध्यान से देखना, स्किप मत करना मेरे भाई, अगर स्किप करोगे तो समझ में नहीं आएगा। तो आप मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कहाँ पे किस चीज का प्रयोग करना है, तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते रहिए जितेंद्र भाई कि आप जो है अधिक से अधिक नॉलेज हासिल करोगे, ठीक है। तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। अब यहाँ पे मसाला चौरस करने के लिए आपको मसाला, जैसे कि देख पा रहे हो, ये जो मसाला बना हुआ है मेरा पाँच एक के मसाला रेशियो है, ठीक है, यानी कि पांच बोरा बालू दिया है, एक बोरा सीमेंट का मसाला का रेशियो बनाया है। और बहुत से भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि आपका मसाला फीका रहता है, लेकिन फीका नहीं रहता मेरे भाई, जब फिल्टर कर देते हैं ना, जिसकी वजह से आपको लगता है कि फीका, लेकिन जब मसाला हम पाँच या छः एक के देते हैं, ठीक है, बाथरूम में पाँच एक देते हैं, बाकी रूम वगैरह में छः एक के मसाला देते हैं। और ये जो मेरा बालू होता है ना, ये नदी का बालू होता है, ठीक है, ये क्रेशर की बालू नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो है इसी रेशियो में मसाला मिलता है, ठीक है। अब मैं आपको प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखना। पहले आपको इसको चौरस कर लेना है अच्छे ढंग से। चौरस करने का प्रोसेस भी मैं आपको बता देता हूँ। कंडी को आराम से चलाना है और ये किनारे के हिसाब से चलाना है, ठीक है। उसके बाद दबाव मसाला के ऊपर नहीं देना, मसाला अलगा हुआ होना चाहिए और आपको ये सीट जो है सीट के बराबर से आपको मसाला देना चाहिए, ठीक है। देखिए मेरे भाई, मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ। अगर आप भी अपने घरों में इस तरह से सीट लगवा रहे हैं, बाथरूम बनवा रहे हैं, तो आपको सीट लगाने पर ध्यान देना होगा। आपको करना क्या होगा, जैसे कि देख पा रहे होंगे यहाँ पे बहुत बड़ा गलती हो गया। यहाँ पे जो इतना बड़ा बाथरूम है फिर भी ये बीच में इस तरह से सीट डाल दिया है, ठीक है। तो इतना बड़ा एरिया नहीं रखना चाहिए। सीट पे क्या एरिया जो होता है, बढ़िया खूबसूरती जो होता है, वो आपको करना क्या होगा, दीवार से आपको आठ इंची रखना है इधर से और पीछे से आठ इंची। उसके बाद इसके सीट के चारों तरफ आठ आठ इंची या तो छः इंची, ठीक है, आठ या छः इंची आपको वो अनुसार से जो है सीट के कवर करना ढलैया में, ठीक है। तभी आपका टाइल्स जब लगेगा तो खूबसूरत लगेगा, बढ़िया देखने में लगेगा। अगर आप आठ इंची में रखते हो तो, नहीं तो फिर अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे डेढ़ फीट है और यहाँ पे देख पा रहे होंगे सवा फीट है। अब यहाँ पे पीछे की ओर देख पा रहे होंगे सवा फीट है और इधर की ओर जो है सवा फीट है। तो इतना बड़ा एरिया बेकार के होता है, यहाँ पे कोई काम होता नहीं इसके ऊपर, ठीक है। तो आपको आठ इंची सीट के चारों तरफ से रखना है एरिया, तब स्क्वायर में बनेगा। स्क्वायर में बनेगा तो आपका खूबसूरती भी बढ़िया लगेगा और देखने में भी बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो एक गलती आप नहीं करना, ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। अब हम इस पर टाइल्स कच्चा करते हैं, उसके बाद इसका कटिंग का प्रोसेस क्या रहता है वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है आपको। अब देखिए मेरे भाई, यहाँ पे हम टाइल्स को बिछाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको कटिंग करने के लिए पहले आपको इस प्रोसेस से एडजस्ट कर लेना है, सही ढंग से इसको बिछा लेना है, ठीक है। देखिए इस प्रोसेस से इस तरह से एडजस्ट कर लेना है। एक दीवार पहले इधर से सीधा कर लेना है, उसके बाद आपको बाहर की ओर देख लेना है इसका फेस, ठीक है। ये इसका फेस देख लेना है, इसका बाहर रखना क्योंकि इधर से भी टाइल्स लगेगा, ये चीज़ देख लेना है। उसके बाद एक टाइल और आपको आगे बिछाना है। देखिए इस तरह से बिछा लेना है। आप देखिए मेरे भाई, ये तीन टाइल यहाँ पे इस तरह से बिछा कर देख लेना, इधर भी स्क्वायर कर लेना है और इधर भी स्क्वायर कर लेना, ठीक है। आप देखिए यही गलती होता है, अगर आप छोटे जगह पे रहता तो खूबसूरती ज़्यादा बढ़िया लगता, और इतना चौड़ा कर दिया है तो ये जगह भी बेकार गया, स्पेस भी छोटा होगा बाथरूम का, उसके बाद ये कोई काम में आने वाला है नहीं बात भाई, इतना चौड़ा स्पेस देने के बाद कोई काम में आता नहीं है, ठीक है। तो यही चीज़ मैं आपको बताया था कि आपको छः इंची या सात आठ इंची आपको दीवार से फर्क रखना है और स्क्वायर में ये बनाना है। सीट का पोर्शन जो होता है स्क्वायर में बनना चाहिए, ठीक है, तब जाके ज़्यादा बेहतरीन लगता है और देखने में भी खूबसूरती लगता है। अब आपको इस प्रोसेस से अगर रह जाता है तो आपको कटिंग करने के लिए पहले आपको बिछा लेना है। बिछाने के बाद आपको एक चीज़ ध्यान रखना, पहले एक टाइल्स को आपको हटा लेना है, ठीक है, ऐसे हटाना है।
आपको यहाँ पे सीट पे निशान इस प्रोसेस से लगा लेना है, ठीक है, ऐसे में लगा लेना। और ये सीट का पोर्शन आपको यहाँ से देख लेना है, ठीक है, इस तरह से देख लेना है। उसके बाद फिर आपको ये टाइल्स भी यहाँ से हटा लेना है, ठीक है। इसको इसको भी पहले हम यहाँ से हटा लेते हैं। अब हमको यहाँ से फिर इसको निशान इस प्रोसेस से लगा लेते हैं, ठीक है। ये हो गया, इस तरह से निशान लगा लेना है ऐसे में। फिर आपको इसके हिसाब से ऐसे निशान लगा लेना है ऐसे में, ठीक है। एक बार निशान लगा लेना है। उसके बाद आपको इसको हटा के फिर आपको जो है यहाँ से इसका नापी ले लेना है, ठीक है। ये जो निशान लगाया सीट पे, उसके बाद यहाँ पे इस तरह इस तरह से यहाँ पे नापी लेना है। अब इसको पहले कटिंग करना है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे जो है ना इसी प्रोसेस से पहले सही ढंग से आपको कटिंग कर लेना है, ठीक है। कटिंग करने के बाद अब आपको ध्यान रखना होगा, ये सीट के चारों तरफ से जो भी टाइल्स आएगा ना, आपको करना क्या होगा, कॉर्नर कटिंग कर लेना। जैसे देखिए हम इस प्रोसेस से इसको कॉर्नर कटिंग किए, ठीक है। देखिए इस प्रोसेस से जो है इसको कटिंग कर दिए और इसी प्रोसेस से करना है। इसको कटिंग करने के लिए आपको इधर से पीछे की ओर हाफ इंची कटिंग करने के बाद आपको इसको तोड़ देना दो पार्ट में, ठीक है। तोड़ने के बाद आपको इस प्रोसेस से बैठा देना और इसका ज्वाइंट भी फिनिशिंग आएगा। अब डायरेक्ट मशीन चलाओगे तो फिर ज्वाइंट मोटा होगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। लेकिन तोड़ दोगे तो ज्वाइंट के हिसाब से आपका ये बन जाएगा, ठीक है। ये अनुसार से कटिंग करना। और ये आपको चारों पीस में करना है, चारों कोना पे, एक दो तीन और ये चार, चारों पे करना है। तब क्या होगा कि चारों बगल से पानी जो है आपको सीट में आएगा, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, बिना कॉर्नर कटिंग किए हुए इस पे टाइल्स नहीं लगाना, नहीं तो फिर आपका ढलान नहीं बनेगा सीट में। ये चीज हमेशा ध्यान रखना। और दूसरी चीज, जब कटिंग कर रहे हो तो आपको पीछे की दीवार से आपको जो है इस प्रोसेस से नापी ले लेना, ठीक है। सेम होना चाहिए, जैसे कि देखिए यहाँ तिरपन इंची है इधर के साइड से, और फिर आपको जो है इधर के साइड से भी आपको तिरपन इंची रखना, यानी कि पीछे की ओर से आपको ये स्क्वायर में कर लेना, बराबर रखना, तब जाके आपके सीट पे भी जो है आगे के किनारे बराबर आएगा। जैसे कि देखिए ये आ गया साढ़े ग्यारह इंची और ये भी आ गया साढ़े ग्यारह इंची, और ये देखने में भी बढ़िया लगेगा। अगर आप दीवार के हिसाब से चल जाओगे तो फिर यहाँ पे सीट पे गड़बड़ हो जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना, सीट के हिसाब से आपको लेकर चलना है, जो अनुसार से सीट मांगता है। उसके बाद ये दीवार के देख लेना, हर एक चीज़ आपको परफेक्ट ढंग से कटिंग करने के लिए आपको नापी कर लेना, ठीक है। उसके बाद सजा लेना है, सजाने के बाद आप इसको जो है कि ठोकना है। तो आप देखिए ढलान देने के लिए आपको प्रयोग करना है ये स्पीड लेवल, ठीक है। ये स्पीड लेवल का प्रयोग करना है और थोड़ा सा ढलान देना, ज़्यादा ढलान दोगे तो अभी दिक्कत होगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना, आपको हल्का सा इधर से ढलान ले लेना है, हल्का इधर से ढलान ले लेना है, और फिर आपको जो है इधर के जो पीस रहेगा इधर से भी आपको इधर हल्का सा ढलान ले लेना, तब जाके आपको पूरा पानी ये सीट में जाएगा इसके ऊपर से, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। इतना सारा काम करने के बाद अब हम इसको fitting करते हैं। तो fitting करने का क्या प्रोसेस रहता है वो भी आपको जानकारी मिलेगा, तो वीडियो को ध्यान से देखना और समझना मेरे।
मेरे भाई यहाँ का ऊपर का फेस तो कंप्लीट हो गया और इस प्रोसेस से लगा लीजिए, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। अब बारी आता है नीचे लगाने का, तो नीचे किस प्रोसेस से लगाया जाता है वो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। और यहाँ पे आपको पानी का ढलान किस प्रोसेस से देना वो भी नॉलेज देने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखना, क्या क्या प्रोसेस होता है सारा कुछ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। आप देखिए मेरे भाई, यहाँ पे आपको ढलान किस प्रोसेस से देना वो तरीका मैं बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे इसका हाइट जो है, ठीक है, यहाँ पे इसका हाइट जो है सवा दस इंची है, ठीक है, और इधर का हाइट जो है पौने दस इंची है, यानी कि आपको यहाँ से आधा इंची इधर ऊंचा कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आधा इंची इधर ऊंचा करना, ठीक है। अब उसके बाद फिर वहां से आपको आधा इंची इधर ऊंचा कर देना, ठीक है। तो ई कोना से ई कोना तक आपको एक इंची का ढाल बन जाएगा और यहाँ से यहाँ तक आधा इंची रहेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको यहाँ से यहाँ आधा इंची ऊंचा करना है, इधर से आधा इंची इधर ऊंचा करना है, ठीक है। इस प्रोसेस से आपको ढाल देना है और ये कोना और ये कोना दोनों को सेम बराबर रखना है, ठीक है। इस प्रोसेस करना, अगर आप स्पीड लेवल से करते हो तो स्पीड लेवल आपको देख लेना, जितना ढाल इधर से इधर दिए हो उतना ही ढाल आपको इधर से इधर देना और ये कोना का ढाल अपने आप ही बन जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आप कर सकते हैं, आप स्पीड लेवल से भी कर सकते हैं, या तो आप लेवलिंग से सही प्रोसेस से टाइल्स लगा चुके हैं तो यहाँ लेवलिंग से भी कर सकते हैं, या तो पाइप से भी लेवलिंग कर सकते हैं। लेकिन किसी प्रोसेस से करोगे तो आपका ढाल एक्चुअल बनेगा। अगर आप स्पीड लेवल से भी करते हो तो बहुत ही आराम होगा और इससे भी ढाल बहुत मस्त बनेगा आपका। अब देखिए मेरे भाई, आप कहोगे ऐसा आप क्यों किया, तो ऐसा हम इसलिए किए हैं, जैसे कि देख पा रहे होंगे ये बदगुनिया है, यहाँ पे दो इंची का गैपिंग आ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए, और ये पीस जो हमको था इधर समूचा लेके जाना था क्योंकि गेट के सामने पड़ रहा था और इधर कटिंग आ रहा था, तो कटिंग हम एक साइड कर दिए हैं। अब यहाँ पे ये होगा कि अब देखिए यहाँ पे सटा हुआ है और यहाँ पे दो इंची गैपिंग है। अब हम क्या करेंगे, फंटी को रख के उसके बाद स्क्वायर में इसको कटिंग कर लेंगे। अब देखिए मेरे भाई, हम यहाँ पे लाइन से डिस्टर्ब थे, जिसके वजह से हम जल्दी से इसको बिछा के उसके बाद इधर का पीस जो है कटिंग कर लिया, ठीक है। ये कटिंग हो गया, अब इसको लगाना है, ये सब हम अभी लगाए हैं ना, ये ऐसे ही रखा हुआ है, ठीक है। देखिए ये इस प्रोसेस से ऐसे ही रखा हुआ है जैसे तैसे, तो हम इसको अब लगाएंगे। अब लगाने का प्रोसेस क्या है वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। लाइन के डिस्टर्ब के वजह से इतना सारा पहले हम कटिंग करके बिछा दिए थे, ठीक है। अब इसको लगाना है, तो लगाने का प्रोसेस क्या है वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको इधर से पीस को उठाना है, ठीक है।
देखिए लगाने के बाद आपको फिर स्पीड लेवल चेक कर लेना, ठीक है। इस तरह से चेक कर लेना, जितना ढाल आप इधर से ले रहे हो उतना ही ढाल आपको इधर से इधर करना है, ठीक है। दोनों बगल सेम बराबर रखना है इस प्रोसेस से। इतना करने के बाद अब आपको करना क्या होगा, अब इधर से आपको लगाना है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, ऑलरेडी ये जो बाथरूम है लग के तैयार हो गया, ठीक है। फ्लोरिंग टाइल्स लग के तैयार हो गया। आप इसका फिनिशिंग देख पा रहे होंगे और इसका ग्लेजिंग जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, पानी का पॉइंट आप जैसे कि देख पा रहे होंगे यहाँ पे है। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, पानी के पॉइंट पे आपको इस प्रोसेस से आपको बना लेना, ठीक है। इस प्रोसेस से चौकोर ढंग के आपको जो है गड्ढा टाइप के बना लेना, जिससे पानी आपको किनारे में कोना में नहीं रुकना चाहिए, ठीक है। ये कोना में पानी नहीं रुकना चाहिए। इस प्रोसेस से अगर चारों बगल से आप कटिंग करते हैं तो आपका पानी बिल्कुल एक बूंद भी यहाँ पे नहीं रुकेगा और डायरेक्ट नली में जाएगा, ठीक है। इस प्रोसेस से कर लेना, जैसा कि आप देख पा रहे हो।
तो इसी प्रोसेस से ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया मेरे भाई। तो ये वीडियो, ये जानकारी आप लोग कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना।